नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में ignou के एमएचडी प्रोग्राम के सब्जेक्ट mhd three का इकाई चार धरती धन न अपना दलित जीवन की त्रासदी के संदर्भ में इस इकाई का जो दूसरा भाग है उसको आज देख लेंगे। इस वीडियो में हम लोग दलित जीवन की त्रासदी के संदर्भ इस टॉपिक पर बात करेंगे। इसी इकाई का जो पहला भाग है जिसमें धरती धन न अपना इस उपन्यास का कथा वस्तु को स्पष्ट किया गया है, तो बेटर होगा कि आप अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले उसको देख लीजिए, ताकि इस उपन्यास का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा, तो फिर इसको समझने में ज़्यादा आसानी होगी। ठीक है, तो जो भी है ये जो दलित समस्या ये आज से नहीं है, बहुत पहले से है। विभिन्न रचनाकारों ने इसको समय समय पर सामने रखा है, तो इस उपन्यास में भी इन समस्याओं को सामने रखा गया है। ठीक है, अगर देखा जाए तो कई तरह से इसको स्पष्ट करने का उपन्यासकार ने प्रयास किया है। जैसे दलित जीवन की त्रासदी को कई रूपों में लेखक ने देखा है। पहले सामाजिक स्तर पर छुआछूत के व्यवहार के रूप में, उसके बाद क्या है, समाजार्थिक रूप में उनके श्रम के शोषण वो निम्न मानव स्तर तक पहुंचाने में, है ना, यहाँ भी देखा जा सकता है। वैसे ही दलित स्त्रियों के यौन शोषण द्वारा उन्हें मानसिक रूप से प्रताड़ित करने में, है ना। वैसे ही दलित समाज को चेतना के अभाव में आपसी फूट वो शोषकों से संघर्ष न करने की त्रासदी का भी सामना करना पड़ता है। ठीक है, वैसे ही अगर बताया जाए तो दलित समाज की अपनी उत्पीड़क संस्कृति जिसमें ज्ञानों और काली जैसे सबसे अच्छे स्त्री पुरुष का त्रासद अंत हो जाता है। ठीक है, तो मिला जुला कर अगर बोला जाए तो यही सब मुख्य समस्या है, है ना। पहला जैसे हो गया कि सामाजिक स्तर पर छुआछूत के व्यवहार में, अर्थात जो सवर्ण लोग हैं, उच्च जाति के लोग हैं, वो इन दलितों को अस्पृश्य समझते हैं, उसे छूते नहीं हैं, एक समस्या। दूसरा क्या है, समाजार्थिक, अर्थात सामाजिक रूप से भी और आर्थिक रूप से भी इनका जो स्थिति है वो बहुत ही दयनीय है। ठीक है, साथ ही जो दलित स्त्रियां हैं तो इसका भी बहुत तरह से शोषण किया जा सकता है, है ना, बहुत तरह से शोषण किया जाता है इन सवर्णों के द्वारा, है ना। और जो क्या है जघन्यतम है वो क्या है, यौन शोषण, ये भी होता है। ठीक है, साथ ही ये जो दलित समाज है ये शिक्षा के अभाव में, चेतना के अभाव में, है ना, खुद ही आपस में क्या करते हैं, संघर्ष करते रहते हैं। जो शोषकों के विरुद्ध उसे एक साथ एकजुट होना चाहिए वो नहीं हो पाता है, आपस में ही लड़ते रहता है, है ना। और इसी उपन्यास का जो नायक नायिका है, है ना, नायक का नाम है काली, है ना, और नायिका ज्ञानो, है ना। ये दोनों क्या है, थोड़ा सा अच्छे होने के बाद भी, थोड़ा सा सचेतन होने के बाद भी इन लोगों का ही त्रासद अंत हो जाता है, है ना। तो इस तरह से अगर सारांश के रूप में देखा जाए तो ये कहा जा सकता है कि गांव में दलितों के जीवन का क्या है, अनवरत त्रासदी है। उन्हें छुआछूत द्वारा अपमानित प्रताड़ित किया जाता है। उनकी स्त्रियों को यौन शोषण द्वारा अपमानित वो मानसिक रूप से पंगु बनाया जाता है। शिष्ट संस्कृति से वंचित रख उन्हें चेतना के अभाव में शारीरिक वो मानसिक गुलामी की स्थिति में रखा जाता है, ताकि वे सचेत, सजग, संगठित होकर मुक्ति का प्रयास ही न कर सके, है ना। इन सब के साथ उनकी संस्कृति को भी दमनकारी बनाया जाता है, ताकि ज्ञानों और काली जैसे श्रेष्ठ स्त्री पुरुषों को भी स्वयं ही नष्ट कर दे, जो उनमें चेतना विकसित करने की क्षमता रखते हैं, है ना। आप देखे थे कि इसी उपन्यास में जो ज्ञानो है ना, जो इसका नायिका है, अंत में क्या है, उसी के घर वाले उसी को जहर दे के मार देते हैं। काली जैसे सचेतन पुरुष को लास्ट में सब छोड़ छाड़ कर नहीं, निसहाय अवस्था में गांव से फिर से जाना पड़ता है। तो ये तो स्थिति है, है ना। तो कुल मिलाकर जो जगदीश चंद्र इसके रचयिता है, वो दलित जीवन की त्रासदी को अनेक स्तरों पर अनेक पहलुओं से उपन्यास में चित्रित कर धरती धन न अपना को एक क्लासिक उपन्यास बना दिया है, ठीक है। अब क्या है, इस सब का जो हम लोग पॉइंट को डिस्कस किए उसी को एक एक करके अब डिटेल में थोड़ा समझ लेंगे। तो पहला जो है वो है छुआछूत और अपमानित मानवता, है ना। तो ये जो उपन्यास है तो इसके आरंभ से अंत तक दलितों के साथ गांव के सवर्णों का छुआछूत का व्यवहार चित्रित हुआ है। गांव के बनिया छज्जू शाह काली को संपन्न देखकर, है ना, अर्थात जब काली शहर से कुछ पैसे कमा कर लाता है, है ना, तो अर्थात उसका स्थिति थोड़ा क्या हो गया, संपन्न हो गया, है ना। अब वो थोड़ा पक्का मकान बनाना चाहता है, छज्जू शाह से परामर्श लेता है, है ना। तो छज्जू शाह उसे बाबू कालिदास कहकर तो संबोधित करता है, लेकिन जब वो काली उससे सिगरेट मांगता है तो वो सिगरेट क्या करता है, दूर से ही फेंकता है ताकि कहीं छू ना जाए, ठीक है। उसे वो गर्व से बताता है कि उसके पास दो क्या है टुक्के रखे हैं, एक चौधरियों के लिए और एक चमारों के लिए। मतलब यहाँ भी क्या है, भेदभाव है। और तो और, है ना, काली के घर में काम करने वाला जो मिस्त्री संता सिंह है या फिर ईंट भट्टे का मुंशी है, वो भी काली से छुआछूत का व्यवहार करते हैं, जो उसे सबसे अधिक चुभता है।
ठीक है। और इधर गांव के पंडितों का अगर बात करें तो वो दलित स्त्रियों पर लार फेंकता है, मतलब अर्थात कुदृष्टि जरूर रखता है, है ना, उसके शरीर को भोगना जरूर चाहता है, लेकिन दलितों के छू जाने पर उनके क्रोधाग्नि मानो क्या हो जाते हैं, भड़क जाते हैं, है ना। ठीक है, तो इस तरह का व्यवहार देखा जाता है। छुआछूत के व्यवहारों से चमारों को हमेशा अपने अछूत होने का अपमान बोध बार बार कराया जाता है, है ना। जैसे हम लोग देखें क्या कि ज्ञानों का जो भाई है, है ना, तो उसे तो चौधरी लोग बार बार चमार कुत्ता यही कहकर क्या बुलाते हैं, है ना, जो कि क्या है एकदम ही गलत है। किसी को इस तरह का संबोधन किसी तरह से भी नहीं किया जा सकता है ना। तो ही है कि जो मानवता, अपमानित मानवता है ना, इसी पॉइंट को यहाँ पे क्या किया जा रहा है, स्पष्ट किया जा रहा है, है ना। तो इस प्रकार का इस प्रकार का जो कथन है उसके पीछे भारतीय जाति व्यवस्था के कारण निम्न जातियों का सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक शोषण करने के अधिकार प्राप्तों का क्या है, दम भरी स्वीकृति है। अर्थात ये चाहते हैं कि किसी भी तरह से इन दलितों को हमेशा दबा के ही रखा जाए, है ना। जानवरों के समान इंसानों को भी पीट ठोक कर, दहशत पैदा कर अमानवीय तरीके से अपने अधीन बनाए रखने का तरीका दुनिया के किसी भी क्षेत्र में दृष्टिगोचर नहीं होता। अर्थात ऐसा सिर्फ हमारा ही क्षेत्र में या हमारा ही देश में ऐसा दिखाई देता है, है ना। छुआछूत के कारण अपमानित होने की इस पीड़ा को जब नंद सिंह बर्दाश्त नहीं कर पाता तो क्या करता है, वो अपना धर्म भी बदल लेता है ना। ये देखे कि वो क्या कर लेता है, सिख बन जाता है, है ना। जो सिख धर्म क्या है, जो समानता का, भाईचारा का बात करता है, लेकिन वहाँ भी इसे सम्मान नहीं मिल पाता है। फिर वो ईसाई बन जाता है तो वहाँ पर भी उसे सम्मान नहीं मिल पाता है। उसे वही जो उसका नाम है चमार, है ना, तो चमार के नाम से ही क्या करता है, पुकारा जाता है। फिर जैसा लोग बर्ताव करता है वो क्या करता है, उसी तरह का बर्ताव उसके साथ चालू ही रहता है। अर्थात यहाँ भी क्या नहीं होता है, सुधार नहीं हो पाता है। छुआछूत की अमानवीय पराकाष्ठा धरती धन न अपना में देखने को मिलती है, है ना। अछूत कहीं गई जातियों को आज भी सवर्णों के कुएं पर चढ़ने नहीं देते, ये भी दुर्भाग्य है, है ना। तो चमादड़ी में, चमादड़ी माने वो चमारों की बस्ती है ना। तो एक बार ये घटना होता है कि एक बार बाढ़ आ जाता है और जो चमादरी में बना जो कुआं था वो बाढ़ के पानी में डूब जाता है, है ना। तो जब बाढ़ के पानी में डूब जाता है तो अब लोगों के पास क्या होता है, कोई उपाय नहीं रहता है, पीने का पानी कहीं से मिलता नहीं है, क्योंकि वो कुआं तो बाढ़ का पानी से डूब चुका होता है, बाढ़ का पानी उसमें भर चुका होता है। ठीक, तो फिर लोग क्या करते हैं, मजबूरन और दूसरा उपाय सोचते हैं। गांव में और भी तीन कुएं थे, तो लोगों ने ये सोचा कि उन्हीं कुओं में से कहीं से क्या करना पड़ेगा, व्यवस्था करना पड़ेगा, है ना। उसी गांव में जो रहने वाले क्या है, जो ईसाई पादरी थे, है ना, तो ईसाई पादरी से भी वो लोग एक बार मिन्नत किए कि कुछ पानी दे दिया जाए, है ना। तो पानी दिया भी गया, हाँ, लेकिन क्या है, कोई एक बच्चा उसके अगल बगल में टट्टी कर दिया, तो फिर वो भी गुस्सा होके वहाँ भी क्या कर दिया, पानी देना बंद कर दिया। तो इस तरह से वहाँ भी पानी मिलना बंद हो गया। अब लोगों ने निर्णय किया कि कुछ जब उपाय है ही नहीं, तब क्या करते हैं, उस पंडित जी के पास ही जाते हैं ना। तो पंडित संत राम जो थे उनके पास गए, है ना, और उनको बताई, अपनी समस्या बताई कि ये ये है, हम लोगों के पास एक बूंद भी पीने का पानी नहीं है, है ना। तो पंडित सब सुनने समझने के बाद भी क्या है, थोड़ा सा भी उनका दिल नहीं पसीजा, है ना। और उल्टे वो क्या किए, वो जो चमार स्त्री जो पानी लेने गए थे उनको डांट के भगाया, है ना। एक बुजुर्ग ने बड़ी क्या है दयनीयता से भी कहा कि पंडित जी हमारा कुआं क्या हो गया, पूरा पूरी तरह डूब गया है, हमारे पास पीने का एक बूंद भी पानी नहीं है। लेकिन इन बातों का भी कोई भी असर उन पर नहीं हुआ और उल्टे वो क्या किया, जो पानी लेने जो स्त्री गई थी उनको भगाया, है ना। और ऐसे भगदड़ मचा कि कुछ गिर भी गए, साथ में जो कच्चे का घड़ा था उन लोगों का वो भी क्या हो गया, टूट गया, है ना। और ऐसे स्थिति में फिर से उन लोगों को क्या हुआ, जो बरसात का पानी था वो बरसात का पानी ही पीना पड़ा। तो ये तो समाज का बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, है ना। जो धर्म के ठेकेदार हैं, है ना, वो जो अपना धर्म का बात करते हैं कि अपना सनातन धर्म का बात करते हैं, तो ये फिर ये कैसा धर्म है, है ना। ये कैसा ये वर्णाश्रम व्यवस्था है, कैसा ये अधिकार भेद है, कैसा ये जाति व्यवस्था है, जिसमें क्या करते हैं इन दलित जातियों को इतना उत्पीड़न क्या करना पड़ता है, सहना पड़ता है, है ना। कि जहाँ उसको क्या है एक बूंद पानी भी नसीब नहीं होता है, है ना। तो ये सब का क्या होना चाहिए था, विरोध होना चाहिए था, है ना। जो पंडित संतराम का कृत्य था वो क्या था, पूर्णतः क्या था, गलत था, है ना। हिंदू धर्म गैर बराबरी, भेदभाव, छुआछूत के व्यवहार द्वारा अपना अस्तित्व बनाए रखने की कोशिश ही नहीं करता, बल्कि उसमें विश्वास भी करता है। यही सबसे गलत है और यही कारण है कि दूसरे धर्म जल्दी जल्दी से क्या होने लगे हैं, उन्नति करने लगे हैं। जैसे ईसाई धर्म का बात किया जाए, है ना, तो ईसाई धर्म वाले क्या किए, वही इन अछूतों को अपने धर्म में शामिल कर लिए, है ना।
इस उपन्यास में भी ऐसा देखा जाता है ना, जो क्या है विशन दास है, वो ईसाई पादरी है, तो वो भी इन दलितों को बोलते हैं कि हम इसी शर्त पर मदद करेंगे जब क्या करोगे तुम लोग ईसाई धर्म को मान लोगे, है ना। तो इस तरह की विडंबना है, है ना, इस तरह की विडंबना है हिंदू धर्म में, जिसको सुधार करने का बात लेखक कहते हैं, ठीक है। वैसे ही अगर जीवन के दूसरा पहलू देखें तो दलित स्त्री का शोषण, है ना, ये भी एक क्या है भयावह स्थिति है, है ना। संपूर्ण दलित समाज का आर्थिक रूप से चौधरियों पर ही निर्भर होने के कारण दलित स्त्रियों को भी चौधरियों के घर में काम करने जाना पड़ता है और शायद ही कोई घर हो जहां पे उनका यौन शोषण न होता हो। सामान्यतः क्या होता है, ये बात सामने नहीं आता है, है ना, ये पर्दे के पीछे ही रह जाता है। लेकिन बताया जा रहा है कि अधिकतर जो दलित औरतें हैं उनका क्या होता है, यौन शोषण जरूर हो जाता है, है ना। सामान्यतः ये बात तो सामने आता नहीं है, लेकिन जब ये दलित स्त्रियां आपस में झगड़ा उगड़ा करती है तब जाके झगड़ा होने पे क्या करती है, एक दूसरे के पोतड़े खोलने लगती है, है ना। माने एक दूसरे पर जब बात क्या करने लगती है, है ना, एक दूसरे का पोल खोलने लगती है, तभी ये बात सामने आता है कि कोई भी दलित स्त्री क्या है, सुरक्षित नहीं है। अगर पंडित संतराम का बात किया जाए, है ना, जो छुआछूत का पाखंड कितना ही क्यों ना करे, लेकिन दलित स्त्री के देह के लिए तो हर समय लार टपकाते रहते हैं, अर्थात वहाँ पे इनको कोई दिक्कत नहीं है, है ना, लेकिन बाकी सब जगह में दिक्कत है ना, छू जाने से बहुत ज़्यादा दिक्कत है, है ना। तो दलित स्त्रियों के यौन शोषण द्वारा चौधरी वर्ग न केवल अपनी यौन विकृतियों की तुष्टि करता है, बल्कि उससे भी बढ़कर दलित आत्मसम्मान को कुचलकर मानसिक रूप से पंगु बनाकर उस पर अपना यंत्रणा का वर्चस्व स्थापित करता है, है ना। मतलब एकदम मानसिक रूप से क्या करते हैं, एकदम तोड़ देते हैं, जो कि सबसे गलत है, है ना। दलित जीवन के त्रासद रूपों में सर्वाधिक त्रासद है इन तमाम शारीरिक मानसिक यंत्रणाओं को सहते हुए भी उसके भीतर चेतना का अभाव और परस्पर फूट। अर्थात इतना दिक्कत होने के बाद भी, इतना कष्ट सहने के बाद भी जो चीज़ होना चाहिए था वो था कि इसमें ना चेतना का विकास होना चाहिए था। हाँ, चेतना का विकास होना चाहिए था ताकि इन समस्याओं का सामना कर सके, इससे लड़ सके, इससे निकल सके। लेकिन नहीं, ये जो दलित है ये भी आपस में एकदम चेतना का तो अभाव है ही है, आपस में बहुत फूट भी है ना। माने खुद ही क्या करता है, कोई चौधरी का चमचा बना रह जाता है, है ना, तो कोई वही लोगों का दलाल बन के रह जाता है, ठीक है। जब भी कोई चौधरी किसी चमार को गाली देता है, उसे पीटता है, तो बाकी चमार उत्पीड़ित के साथ देने के बजाय दहशत के कारण चुप रहते हैं, है ना। जैसे एक उदाहरण आता है ना कि एक चौधरी आके जीतू नाम का दलित को क्या करने लगता है, पीटने लगता है। तो सभी लोग क्या करता है, चुपचाप देखता है, है ना, कोई क्या नहीं करता है, विरोध नहीं करता है। अब कुछ लोग ऐसे हैं जैसे जो नायिका ज्ञानो है उसका जो भाई है ना मंगू, मंगू चमार, ये तो और ख़त्म आदमी है। वो क्या करता है, ये तो चौधरी चौधरियों को ही क्या करता है, दलितों के खिलाफ क्या है, उकसाता है ना, ठीक है। लेकिन कुछ लोग बीच में थे जो क्या है, इनके स्थिति को बदलना चाहते थे, है ना, जिसमें से क्या है, ये बार बार ये नायक काली का नाम आता है, है ना। लेकिन क्या होता है, इनके कहने पर लोग जगने तो लगते हैं, हाँ जगने तो लगते हैं। एक बार जब गांव में बाढ़ आ जाता है तो खेतों को बचाने के लिए, है ना, खेतों का मेड़ ठीक से बनाने के लिए ये चमार लोगों को ही क्या करना पड़ता है, जाना पड़ता है कि मजदूरी का काम तो यही लोगों का है। लेकिन वहाँ पे ये दिक्कत हो जाता है कि वे लोग जो चौधरी लोग थे इनको ठीक से मजदूरी देते नहीं थे, है ना। तो काली के नेतृत्व में लोगों ने विरोध किया नहीं कि नहीं हमें क्या है मजदूरी चाहिए, नहीं तो हम काम नहीं करेंगे। तो इस पर क्या हो गया कि इन दलितों का सामाजिक बहिष्कार कर दिया गया और इस तरह से बहिष्कार किया गया, इस तरह से बॉयकॉट किया गया कि खेतों में जाना मना हो गया, यहाँ तक कि कि उन लोगों को अपना टट्टी पेशाब करने के लिए जाने के लिए भी बाधाएं खड़ी कर दिए, है ना। ऐसा स्थिति आ गया कि जो छोटे छोटे बच्चे थे अब भूखों मरने लगे, ठीक है। और जो ईसाई पादरी थे ना विशनदास, तो वे भी क्या है, इसी शर्त पर मदद करने को तैयार हुए कि पहले तुम लोगों को क्या करना पड़ेगा, ईसाई बनना पड़ेगा। अर्थात यहाँ भी उनका भी क्या था, अपना ही मकसद को पूरा करना था। हाँ, ऐसा होते रहा, पंद्रह दिन तक संघर्ष चला और अंततः इसी बात का फैसला हुआ, माने दलित लोग ही क्या हो गए, माने मान लिए कि कोई बात नहीं, आधा दिन का भी क्या है वेतन अगर मिलेगा तो भी क्या है वो काम पर लौट जाएंगे, और इस तरह से काम पर लौट गए। तो मिला जुला के ये देखा जा सकता है कि कभी ये किसी के जगाने पर थोड़ा बहुत जग तो जाते हैं, है ना, लेकिन अंततः उन्हें क्या है, हार का ही सामना करना पड़ता है, है ना। इन संघर्ष के द्वारा दौरान चमारों में फूट और एकता दोनों ही देखने को मिलता है, है ना। अर्थात बीच में फूट भी पड़ता है, कभी हारने भी लगता है, फिर कभी क्या करते हैं ये एकता का परिचय भी क्या देते हैं, है ना। तो दोनों तरह की दोनों तरह की बातें इसमें आती है, है ना। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो उपन्यास का जो अगर अंत का बात करें तो वो भी क्या है, एक त्रासद अंत के रूप में दिखाई देता है, है ना। क्योंकि हम लोगों का अभी टॉपिक है कि दलित स्त्री शोषण, है ना। तो इसमें अगर बात करें तो ज्ञानो, है ना, ज्ञानो नामक जो युवती थी वो क्या है, आत्मसम्मानी थी, थोड़ा सा दबंग युवती थी, है ना। चौधरी, कोई भी चौधरी युवक चाह कर भी उसे जाल में फंसा नहीं पाए थे, है ना। और वो क्या है, काली से प्रेम करती थी, है ना, काली से प्रेम करती थी। दोनों क्या है, सांस्कृतिक रूप से भी एक ही थे, ठीक है। दोनों का एक दूसरे के प्रति आकर्षण, प्रेम अत्यंत स्वाभाविक था, है ना। जैसा दोनों का स्वभाव था वैसा ही दोनों का चेतना, है ना, सब ठीक ठाक था। लेकिन इन दोनों में प्रेम संबंध विकसित होना समाज के लोगों को अच्छा नहीं लगा, है ना। ये तो सहज प्रक्रिया था, है ना, स्वाभाविक था। लेकिन दलितों में ही, है ना, लोग क्या है, इस इन लोगों का शत्रु बन बैठे। और दुखद घटना तो ये है कि अंततः ज्ञानों के घर के लोग ही उसे जहर देकर मार डाले, है ना। और अंत में काली को भी इस गांव से पलायन करना पड़ा। और इस तरह से क्या हुआ, उपन्यास समाप्त हुआ। तो अर्थात क्या हो गया कि बहुत बुरा स्थिति दिखाया गया है इस उपन्यास के माध्यम से। वैसे ही अगर अंतिम टॉपिक का बात करें, है ना, तो जाति व्यवस्था का धार्मिक आधार, है ना, ये टॉपिक नहीं है, हाँ, एक एक पॉइंट है, है ना, ये तीसरा पॉइंट है, ठीक है। इसमें जाति व्यवस्था का धार्मिक आधार इसको दिखाया गया है, है ना। अर्थात जो ये सनातन धर्म है या फिर हिंदू धर्म का बात है, तो इसमें क्या है कि जाति व्यवस्था को धर्म से जोड़कर दिखाया गया है, है ना। ऐसे सही रूप से जो वैदिक साहित्य है तो उसमें उस तरह का उस तरह का धार्मिक बातों को नहीं रखा गया है। लेकिन जो पाखंडी पुरोहित लोग हैं वो लोग क्या किए, पूरी तरह से जाति व्यवस्था को धर्म से जोड़ दिए, है ना। ये जो समय था जिस समय ये लिखा गया, तो उस समय क्या है कि इसके विरुद्ध में बहुत सारा आंदोलन चल रहा था, है ना। जैसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का बात करें, है ना, तो भीमराव अंबेडकर इसमें क्या है, बढ़ चढ़कर भाग ले रहे थे, है ना। वे दलितों के उन्नति के लिए बहुत प्रयास कर रहे थे, कहे कि वे स्वयं भी क्या थे, दलित थे। सवर्णों के अमानवीय व्यवहार और छुआछूत के कारण वे भी क्या थे, बहुत ज़्यादा पीड़ित थे और संघर्ष के द्वारा इसे दूर करना चाहते थे, है ना। वो चाहते थे कि सवर्णों के अत्याचार को समाप्त किया जाए और सामाजिक समता लाया जाए। इसी बात को वो बहुत ज़्यादा क्या करते थे, जोर देते थे, है ना। लेकिन इन इन सब का आंदोलन होने के बाद भी होने के बाद भी क्या है, जाति व्यवस्था पर बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। कहे कि ये जो सवर्ण लोग हैं नहीं, वो तो अपने स्वार्थ के लिए ही हमेशा ही क्या है, इस धर्म का ये जो नाम लेकर इस वर्ण व्यवस्था को किसी भी तरह से बनाए रखना चाहते हैं, है ना। हिंदू समाज व्यवस्था एक कठोर सामाजिक प्रणाली है, है ना। इस बात से उसे कोई लेना देना नहीं है कि किसी व्यक्ति के पद और प्रतिष्ठा के अपेक्षाकृत परिवर्तन हो, लेकिन वो जिस वर्ण में पैदा हुआ है उसी वर्ण के सदस्य के रूप में वो सामाजिक स्थिति में वो क्या रहेगा, बना रहेगा। वो किसी तरह से भी क्या नहीं होगा, प्रभावित नहीं होगा, है ना। उच्च वर्ण में जन्मे और निम्न वर्ग में जन्मे व्यक्ति की नियति उनका जन्मजात वर्ग है। अर्थात अगर कोई निम्न वर्ग में जन्मे और बहुत अच्छा काम करे तो उसको क्या है, ज़्यादा कुछ श्रेष्ठता मिल नहीं पाता है, है ना। और अगर उच्च वर्ग में जन्म लिया है तो फिर और वो अच्छा काम ज़्यादा करे भी नहीं, लेकिन वो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो इस बात को क्या है, इस उपन्यास में सामने लाया गया है, है ना। इस उपन्यास में इस बात को सामने लाया गया है कि इस तरह से जब तक स्थिति बना रहेगा तब तक क्या है, देश का उन्नति होना मुश्किल है, ठीक है, है ना। तो दलित जीवन की त्रासदी के संबंध में आज जो पॉइंट सब डिस्कस किया गया, आप इसी को एग्जाम में लिख के आइए, आपको एकदम बहुत अच्छा से मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द अगले इकाई का वीडियो लेकर आएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं, साथ ही चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।